Hello everyone, welcome to Magnet Brains. आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं क्लास 8th की साइंस, जिसका कि पहला चैप्टर है crop production and management. तो class 8th में सबसे पहले जो चैप्टर हमें पढ़ना है उसमें हमें क्रॉप्स के बारे में पढ़ना है, क्रॉप्स को कैसे प्रोड्यूस किया जाता है और फिर उन्हें कैसे फाइनली आप तक लाया जाता है। जी हाँ, अगर मैं बात करूँ आटे की, वीट, वीट जो है उसको जब भी हम आटे, हमें आटा पीसे हुए फॉर्म में मिलता है, तो वो आटा हमें पीसे हुए फॉर्म में कैसे मिलता है? पहले तो वो वीट ग्रेन्स के फॉर्म में होता है, फिर उसे पीसा, पीसा जाता है। ये तो आप सबने देखा होगा। बट वो जो वीट है वो कहाँ ग्रो होता है? क्या उसके साथ कुछ और ऐसा मटेरियल नहीं होता जिससे उसे सेपरेट करना हो, फिर उसे जो है क्लीन करना हो और फिर हम स्टार्ट कर पाए? तो ये सारा ही प्रोसेस जो है crop cultivation, crop growth, irrigation, इन सभी के बारे में हम पढ़ेंगे आज की हमारी चैप्टर में crop production and management. So crop production के लिए पहले हमें ये जानना ज़रूरी है कि क्रॉप्स क्या होते हैं। सो, क्रॉप्स दो टाइप के होते हैं, rabi crops and kharif crops. तो आई एम श्योर सबसे पहले हमें क्रॉप टर्म समझने की ज़रूरत है। इसके पहले जो अगर मैं बात करूं 110 BCE में लोग क्या करते थे, फूड और शेल्टर की तलाश में इधर उधर घूमते थे। जहां उन्हें खाना मिल जाता था रुक जाते थे, जहां उन्हें शेल्टर मिल जाता था वहां रुक जाते थे, जिससे जिससे कि वो अपने आप को एक्सट्रीम वेदर कंडीशन से प्रोटेक्ट कर सके। बट कुछ टाइम के बाद क्या स्टार्ट हो गया, किसी भी एक पर्टिकुलर क्रॉप को अगर मैं एक ज़मीन पर एक लार्ज स्केल पर उगा दूं तो उससे क्या होगा, वहाँ पर रहने वाले सभी लोगों की जो है फूड की नीड्स को जो है हम केटर कर सकते हैं। तो इसी को ही हम crop production बोलते हैं। तो क्रॉप वो प्लांट है जिसको कि हम लार्ज स्केल पर लैंड पर जो है कल्टीवेट कर सकते हैं। तो आइए अब हम डिटेल में देखते हैं क्रॉप्स के बारे में और उनके टाइप्स के बारे में। तो जैसे कि मैं बता चुकी हूँ, जब एक ही जैसा प्लांट एक एरिया में ग्रो किया जाता है उसी को हम क्रॉप बोलते हैं। और क्रॉप्स दो टाइप का होता है, kharif crops and rabi crops. तो अब खारिफ क्या होता है, राबी क्या होता है? आई एम श्योर हम सबको पता है विंटर सीजन और समर सीजन के बारे में। तो बस हमें ऐसा याद रखना है कि जो खारिफ क्रॉप्स होते हैं वो जो है रेनी सीजन में ग्रो होते हैं, that is after summer season. जब रेनी सीजन आता है तभी जो क्रॉप्स होते हैं वो खारिफ क्रॉप्स ग्रो होते हैं। तो why rainy season? Rainy season इसीलिए क्योंकि हमें पता है कि प्लांट्स को ग्रो होने के लिए वाटर चाहिए, तो that is why rainy season में जो क्रॉप्स ग्रो होंगे उन्हीं को हम खारिफ क्रॉप्स बोलेंगे। अब सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये है, रेनी सीजन लास्ट कब से कब तक करता है? तो आई एम रियली श्योर कि आपको पता होगा।
जिससे जिस मंथ तक रेनी सीजन लास्ट करता है इंडिया में, वही मंथ्स होंगे for the cultivation of kharif crops. और रेनी सीजन कब आता है? जून से सितंबर तक। तो रेनी सीजन्स में जो ग्रो होंगे उन्हीं क्रॉप्स को हम खरीफ क्रॉप्स कहेंगे। और यहाँ पर आप एग्जाम्पल देख सकते हैं, यहाँ पर फार्मर्स जो है प्लांट कर रहे हैं खरीफ क्रॉप्स को। So what do you think, ये जो पिक्चर है इसमें कौन सा जो प्लांट है वो कल्टीवेट किया जा रहा है, कौन सा क्रॉप है? Can you please comment it in the comment section below. तो अब हम कुछ और एग्जाम्पल्स देखते हैं खरीफ क्रॉप्स के। पैडी यानी कि rice, maize, soybean, groundnut and cotton. तो ये सारे क्रॉप्स कब ग्रो हो सकते हैं? रेनी सीजन में, इसीलिए हम इनको क्या बोलते हैं? खरीफ क्रॉप्स। तो आई होप खरीफ क्रॉप्स आपको क्लियर है। अब हम ये भी देखते हैं कि विंटर सीजन में भी कभी-कभी थोड़ी सी रेनफॉल होती है। तो विंटर सीजन में जो क्रॉप्स कल्टीवेट किए जाते हैं यानी कि ग्रो किए जाते हैं उनको हम क्या बोलेंगे? राबी क्रॉप्स। तो फार्मर्स प्लांटिंग राबी क्रॉप्स। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, अ, हमें, हमें पता है कि these are grown in winter season और हमें पता है विंटर सीजन अक्टूबर से जो है मार्च तक होता है। और इसका एग्जाम्पल है वीट, ग्राम, पी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि वीट यहाँ पर इस पिक्चर में जो है फार्मर्स कल्टीवेट कर रहे हैं because it is an example of rabi crop. तो राबी क्रॉप कब ग्रो होंगे हमारे? विंटर सीजन में। तो हमें ये राबी और खरीफ क्रॉप के बीच का डिफरेंस अब पता चल चुका है। राबी क्रॉप्स विंटर सीजन में, अ, ग्रो करते हैं और खरीफ क्रॉप्स जो है रेनी सीजन में। फिर हम मंथ्स के बारे में एक डिफरेंस पॉइंट लिख सकते हैं कि इस मंथ से इस मंथ तक और इस मंथ से इस मंथ तक। फिर हम क्या लिख सकते हैं? एग्जाम्पल्स, कि examples of rabi crops are these, examples of kharif crops are these. तो इस तरीके से अगर ये कभी भी हमसे पूछा जाए differentiate between the rabi crops and kharif crops, तो हम इस तरीके से आंसर कर सकते हैं। तो आई होप आपको डिफरेंट टाइप्स ऑफ क्रॉप्स समझ में आया हो। बट अभी तो हम ये देख रहे हैं कि ये क्रॉप्स क्या होते हैं, कि क्या इनके एग्जाम्पल्स हैं, बट जो पूरा प्रोसेस होता है जिससे कि हम स्टार्ट करते हैं और फिर हमें पूरा का पूरा जो है प्लांट मिलता है, वो पूरे प्रोसेस को अब हम देखेंगे कि वो क्या होता है। सो ओवर हियर जो हमारे एग्रीकल्चरल, अ, जो है, अ, क्रॉप्स होते हैं वो क्या होते हैं जिनको हम लार्ज स्केल पे ग्रो करते हैं। ऑफ कोर्स अगर मैं बात करूं इंडिया में बहुत सारे विलेजेस हैं और बेसिकली विलेजेस में कौन रहते हैं? फार्मर्स, यानी कि उनकी मेन ऑक्यूपेशन क्या होती है? फार्मिंग। यानी कि सबसे ज़्यादा परसेंटेज जो है इंडियन पॉपुलेशन की जो कि रूरल एरियाज में रहती है, they are dependent on agriculture for their occupation. तो अगर मैं बात करूं ये रूरल एरियाज में जो क्रॉप्स ग्रो होते हैं ये लार्ज स्केल में क्यों ग्रो होने चाहिए? ताकि ये अर्बन एरियाज के लोगों को भी जो है फूड, पल्सेस, वेजिटेबल्स अवेलेबल करा पाए।
सो, इसी तरीके से अगर मैं बात करूँ, गरीब लोग जो है, जो रूरल एरियाज़ में रहते हैं, वो अर्बन एरियाज़ के लोगों को अपने क्रॉप्स वगैरह सेल करके ही क्या करते हैं, अपनी लाइवलीहुड अर्न करते हैं। तो इसीलिए ये क्रॉप्स को कैसे उगाना चाहते हैं ऑन अ लार्ज स्केल, बहुत ही अच्छी यील्ड हो, यानी क्रॉप्स बहुत ही ज़्यादा ग्रो करें, तो उसके लिए बहुत सारी चीज़ें इनको करनी पड़ती है। तो यहाँ पर मेंशन है कुछ स्टेप्स, जैसे कि प्रिपरेशन ऑफ सॉइल, पहले सॉइल को तैयार करना, then sowing of the seeds, then adding manures and fertilizers, then protecting the soil from weeds, irrigation, harvesting is the final and then storage. तो हम एक एक करके इन सभी के बारे में बहुत ही डिटेल में पढ़ेंगे। जी हाँ, तो हम स्टार्ट किससे करेंगे? सबसे पहले प्रिपरेशन ऑफ सॉइल से, क्योंकि सबसे पहले हमें सॉइल को प्रिपेयर करना है ताकि कि हम उसमें सोइंग ऑफ सीड्स को कर पाए। तो प्रिपरेशन ऑफ सॉइल का क्या मतलब है? सबसे पहले तो सॉइल को अगर हमें प्रिपेयर करना है तो हमें उसे लूजन करना है, ताकि अगर मैं आपसे बोलूँ कि आपको सीड्स डालने हैं सॉइल में, तो क्या आप बड़े-बड़े क्रम्स ऑफ सॉइल में सीड्स डालते हैं? नहीं, आप एक जैसा करते हैं, पहले सॉइल को उसे लूजन करते हैं ताकि उसके अंदर आप आराम से सीड्स सो कर पाएँ। तो सबसे पहला जो स्टेप है that is preparation of soil. तो प्रिपरेशन ऑफ सॉइल में क्या-क्या मेथड्स, क्या-क्या हमें करना होता है? सबसे पहले तो हमें सॉइल को थोड़ा सा लूजन यानी कि ढीला करना होता है, और ये ढीला करने की वजह से क्या होता है, अर्थवॉर्म्स, माइक्रोब्स वहाँ पर डेवलप हो जाते हैं और वहाँ पर एंटर कर जाते हैं। अब मैं क्यों चाहती हूँ कि अर्थवॉर्म जो है, अ, सॉइल के अंदर आए? क्या होगा अर्थवॉर्म के आने से? अर्थवॉर्म जो है वो फार्मर का फ्रेंड होता है। आप पूछेंगे क्यों? क्योंकि अर्थवॉर्म जो है फार्मर का फ्रेंड इसीलिए होता है क्योंकि वो रिलीज करता है ऐसे सब्सटेंसेस, दैट इज उसकी जो यूरिन और होती है, जो उसके एक्सक्रीटा होता है, वो सब मैन्योर की तरह काम करता है। इसीलिए हम क्या चाहते हैं कि हम सॉइल को लूजन करें ताकि उसमें माइक्रोब्स और अर्थवॉर्म आ सके। So this is the need for loosening the soil. So again अगर हम, अ, और डिटेल में डिस्कस करें तो, अ, अब लूजनिंग ऑफ सॉइल के बाद हम क्या करेंगे उसमें आप बता सकते हैं। जैसे कि आप कभी भी, अ, विलेज पे विजिट पे गए होंगे तो आपने देखा होगा कि बहुत सारे इस तरीके से जो, अ, बैल होते हैं और जो फार्मर्स होते हैं वो क्या कर रहे होते हैं, वो अपने फार्म्स को क्या कर रहे होते हैं, यहाँ पर प्लाउइंग कर रहे होते हैं। प्लाउइंग यानी हल जोतना। तो प्लाउइंग का क्या रोल है? हमें अगर क्रॉप्स, अगर हमें प्लांट्स के सीड्स को डालना है सॉइल में तो हम क्या चाहेंगे, सॉइल एक जैसा हो, सॉइल को हम लेवल करना चाहेंगे और उसमें फार्मर की मदद कौन करते हैं, ये बुल्स। और इससे जो कनेक्टेड है ये होता है आपका प्लाउ।
तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये काम जो फार्मर मैनुअली कर रहा है, वहाँ पर यहाँ पर ये काम ट्रैक्टर यानी मशीन ड्रिवन है ये काम, क्योंकि ट्रैक्टर्स ये काम यहाँ पर कर रहे हैं। So this is the two methods of ploughing, यानी कि loosening the soil to prepare it for crop, for sowing. So I hope ये दोनों चीज़ें आपको समझ में आ गई हो। तो हमने ये डिस्कस कर लिया है कि हमें क्या करना है, हमें लूजनिंग करनी है सॉइल की, टर्निंग करनी है, और इसी को ही हम क्या बोलते हैं, टिलिंग या फिर प्लाउइंग। और लेवलिंग भी ज़रूरी है सॉइल की, अगर एक जैसा नहीं होगा तो हम ग्रो नहीं कर पाएंगे क्रॉप्स। तो आई होप आपको थोड़ा सा आइडिया लग गया होगा कि प्रिपरेशन ऑफ सॉइल कैसे करनी है। तो अब हम थोड़ा और डिटेल में देखते हैं कि ये प्लाउइंग की कैसे जाती है। तो अभी अभी आपने देखा कि इसी तरीके से हल को जोता जाता है। तो ये जो प्लाव होता है ना, ये जो है, ये जो प्लाव होता है इसमें आपको क्या दिख रहा है, जो बुल्स होते हैं उनके ऊपर एक स्टैंड टाइप ऑफ रखा होता है और उसी को हम बोलते हैं प्लाव शाफ्ट। और प्लाव शाफ्ट से कनेक्टेड होता है प्लाव शेयर। तो प्लाव शाफ्ट और प्लाव शेयर प्लाव के ही पार्ट्स हैं जो कि प्लाउइंग या टिलिंग में मदद करते हैं। तो आई होप ये आपको समझ में आ गया है। अब हमारा मेन पर्पस क्या होता है, हमारा मेन पर्पस है कि हमें प्लाउइंग ऑफ द सॉइल या टिलिंग ऑफ द सॉइल करनी है। उसके बाद हमें उसमें फर्टिलाइजर्स भी ऐड करने हैं, उसके बाद हमें वीड्स रिमूव करने हैं, उसके बाद हमें टर्निंग ऑफ सॉइल करना है। हमारे को ये सब जो भी प्रोसेसेस करने होते हैं इसके लिए हम यूज़ करते हैं प्लाउ। और प्लाउ जो है it is driven by bulls, जैसे कि आप इस डायग्राम में देख सकते हैं। और जो उसमें लॉन्ग लॉड, लॉड ऑफ वुड होता है उसको हम क्या बोलते हैं, प्लाउ शाफ्ट। और प्लाउ शाफ्ट से जो अटैच होता है वो होता है प्लाउ शेयर। तो आई होप अब आपको क्लियर हो गया होगा ये पूरा का पूरा प्रोसेस। अच्छा, प्लाउइंग करने के लिए प्लाउ के अलावा एक दूसरा भी इंस्ट्रूमेंट यूज किया जा सकता है विच इज अ हो। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं this is an example of a hoe. तो अब हो की अगर मैं बात करूं तो हो भी प्लाव की तरह ही वर्क करता है, उसका भी पूरा वर्किंग वैसा ही होता है। उसमें एक स्ट्रॉन्ग ब्रॉड प्लेट होती है और वहां पर भी कौन उन्हें उस स्ट्रॉन्ग ब्रॉड प्लेट को पुल करता है, एनिमल्स ही पुल करते हैं, जैसे कि बुल्स हो गए, काउज हो गए, etcetera. So that is how again hoe का भी यही काम होता है कि वो प्लाव करे सॉइल को, वीड्स रिमूव करे, सॉइल को लेवल करे। So the plough and hoe just have different structures but उनकी वर्किंग एकदम सेम होती है।
देन अगेन कल्टीवेटर, जैसे कि आप देख सकते हैं अगर ट्रैक्टर या फिर कोई मशीन यूज़ हो जो कि मैकेनिकली ड्रिवन है, तो उसको अगर हम यूज़ करें फॉर प्लाउइंग तो उसको हम क्या बोलते हैं? कल्टीवेटर। तो कल्टीवेटर क्या होता है, कल्टीवेटर क्या करता है, किस चीज़ से बचाता है? फार्मर्स के हार्ड वर्क को, लेबर को कम कर देता है, क्योंकि हर चीज़ मशीन ड्रिवन होती है। तो आजकल के टाइम में क्या यूज़ होता है फॉर प्लाउइंग? कल्टीवेटर। क्योंकि कल्टीवेटर से क्या होता है, बहुत जल्दी जल्दी बहुत सारा लैंड प्लाउ किया जा सकता है और कोई भी लेबर जो है इन्वॉल्वमेंट ज़्यादा नहीं होती है, क्योंकि हमें ट्रैक्टर चलाने के लिए सिर्फ, या जिससे कि मैं अभी कल्टीवेटर कह रही हूँ क्योंकि ये ट्रैक्टर से कनेक्टेड है, हमें सिर्फ एक ही पर्सन चाहिए होता है जो कि पूरा का पूरा लैंड को प्लाउ कर सकता है। So this is about ploughing. अब प्लाउइंग के बाद हमारी नेक्स्ट स्टेप क्या होगी? सोइंग। अब हमारे को सीड्स डालने होंगे सॉइल में। सो, अब फार्मर्स सीड्स लेकर आते हैं और सीड्स को वो क्या करते हैं, सो करते हैं। अब कौन से सीड्स लिए जाएं, कौन से सीड्स नहीं लिए जाएं, ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसके लिए क्या कर सकते हैं फार्मर्स जो है, इसको चेक करने के लिए एक बहुत ही अच्छे तरीके से एक एक्टिविटी करते हैं। सबसे पहले हम क्या करेंगे, एक बीकर लेंगे और उसमें वाटर जो है डाल देंगे। अब उसके अंदर हम सीड्स डाल देंगे। तो अगर मैं आपसे बोलूं कोई भी हल्की चीज़ पानी के ऊपर फ्लोट करेगी या सिंक करेगी, आपका आंसर होगा फ्लोट करेगी। तो अगर कोई भी हल्की चीज़, अगर सीड्स जो होंगे अगर वो लाइट होंगे तो वो क्या करेंगे, फ्लोट करेंगे। सपोज यहाँ पर अगर मैं बात करूँ, यहाँ पर अगर मैं बात करूँ कि कुछ सीड्स जो है वो क्या करें, फ्लोट करें, और कुछ सीड्स जो है वो क्या करें, सिंक कर रहे। तो इससे क्या मतलब लगेगा, जो भी सीड्स हॉलो होंगे यानी कि जिन पे वीड्स ने अटैक कर दिया होगा और वो खोखले होंगे अंदर से, वो लाइट हो जाएंगे और वो फ्लोट करेंगे। और बाकी जो हैवी सीड्स है वो क्या करेंगे, वो सिंक कर जाएंगे। यानी कि गुड क्वालिटी सीड्स जो होंगे वो आपके करेंगे फ्लोट, और बैड सीड्स जो है वो आपके करेंगे, सॉरी बैड सीड्स जो है आपके वो करेंगे फ्लोट, और हेल्दी यानी कि गुड क्वालिटी जो सीड्स है वो आपके क्या करेंगे, सिंक करेंगे। तो इसी तरीके से जब फार्मर्स को अच्छी यील्ड चाहिए होती है क्रॉप्स की, तो वो क्या करते हैं, वो ध्यान देते हैं ऑन Sowing good crops, good seeds. तो जो सीड्स हेल्दी हैं वो कौन से होंगे, जो सिंक कर जाएंगे। तो इसी तरीके से फार्मर्स अगर हेल्दी सीड्स और गुड क्वालिटी सीड्स को यूज़ करेंगे तो जो यील्ड आएगी वो बहुत ही अच्छी होगी। So this is known as sowing. आप यहाँ पे भी देख सकते हैं ये सीड्स है और इन्हें यहाँ पर ये सो करने वाले। So I hope this is clear to you. अब नेक्स्ट हम पढ़ते हैं सोइंग के बारे में कि सोइंग करते कैसे हैं। तो सोइंग को करने के दो तरीके होते हैं। <clears throat> सबसे पहला होता है जो ट्रेडिशनल मेथड है, जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं। तो अगेन बुल्स को यूज किया जा रहा है और ये फनल आप यहाँ देख सकते हैं। ये फनल शेप्ड जो स्ट्रक्चर है इसमें क्या भर देंगे हम, सीड्स भर देंगे। तो जब हम इस फनल शेप्ड स्ट्रक्चर में सीड्स भर देंगे, जैसे जैसे बुल आगे बढ़ता जाएगा वैसे वैसे सीड्स इस फनल में डालते जाएंगे। और ये सीड्स जो है ना, यहाँ आप देख सकते हैं, ये, अ, सॉइल के अंदर तक एक पॉइंटेड ऑब्जेक्ट होता है ये, जो सॉइल के अंदर तक जाता है। तो ये सीड्स इस फनल से एकदम डायरेक्टली सॉइल के अंदर जाते हैं। तो क्या इसी प्रोसेस को हम सोइंग बोलते हैं? जी हाँ। So this is nothing but sowing. तो ये जो शार्पेंड ऑब्जेक्ट है ये सीड्स को सीधा ग्राउंड के अंदर, सॉइल के अंदर डालता है और जैसे जैसे बुल आगे मूव करते जाते हैं पूरा का पूरा लैंड जो है उसमें सोइंग होती जाती है। So this is a traditional method. क्यों? क्योंकि इसमें जो यूज हो रहा है वो हो रहा है मैन पावर और एनिमल्स। अब जो मॉडर्न मेथड है उसमें यूज होती है सीड ड्रिल। तो जी हाँ, ये है सीड ड्रिल। तो seed drill I am sure आप कभी भी, अ, किसी भी गांव में विजिट करेंगे तो I am sure आपको इस टाइप के स्ट्रक्चर्स दिखाई देंगे। तो अब आप देख सकते हैं ये जो शार्प एंड्स है ये क्या करती है, सॉइल में अंदर तक नीचे तक पियर्स कर जाती है। और ये जो चीज़ है, ये, ये पूरा का पूरा जो ये चीज़ है ये किससे कनेक्टेड होगा, ये ट्रैक्टर से कनेक्टेड होगा। ट्रैक्टर मूव करेगा और सीड ड्रिल जो है सीड्स को in, in, in the, in the soil अच्छे से जो है उसे क्या कर देंगे, सो कर देंगे। अब सीड ड्रिल का क्या क्या एडवांटेज है? सीड ड्रिल जो है आप देख सकते हैं ये शार्प एंड्स हैं, इसकी वजह से सीड जो है सॉइल के एकदम अंदर जाके सो होता है। उसकी वजह से कोई भी बर्ड्स या प्लांट जो है वो बर्ड्स जो है वो सीड को ऐसे उठाकर जा नहीं सकती सॉइल में से। तो इससे क्या होगा, सीड्स प्रोटेक्टेड रहते हैं अगर सीड ड्रिल यूज की जाए। और इससे और भी क्या होगा, इससे ये होगा कि फार्मर्स का जो बहुत ज़्यादा लेबोरियस काम है यानी कि लेबर जो है वो भी कम से कम लगेगी, क्योंकि हर चीज़ क्या होगी, मैकेनाइज्ड होगी। तो इससे टाइम और लेबर दोनों ही सेव हो जाते हैं।
तो अगर आप कभी किसी विलेज में गए और अगर आपने कभी भी सीड ड्रिल देखी है तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए which village, name the village and have you seen the seed drill, yes और नो। तो आई होप आपको समझ में आ गया है सीड ड्रिल का फंक्शन, और ये सबसे इम्पॉर्टेंट है क्योंकि ये सोइंग के लिए आजकल यूज़ की जाती है, बिकॉज ट्रैक्टर्स की मदद से काफ़ी ज़्यादा टाइम सेव हो जाता है और जो है हमारे सीड्स यूनिफॉर्मली जो है सॉइल में आराम से सो हो जाते हैं। तो I hope sowing and ploughing, that is the preparation of soil, ये जो दो फर्स्ट टू स्टेप्स है ये आपको एकदम क्लियर हो गई होगी। हमारी नेक्स्ट वीडियो में हम डिटेल में पढ़ेंगे about the role of manures and fertilizers and so on. Till then, thank you. Hello everyone, welcome to Magnet Brains. आज हम पढ़ेंगे about crop production and management. ये class 8 Science का टॉपिक है। तो इसके प्रीवियस वीडियो में हमने प्रिपरेशन ऑफ सॉइल और हमने सोइंग ऑफ क्रॉप्स के बारे में पढ़ा था। आज की वीडियो में हम फर्दर नेक्स्ट स्टेप पे पढ़ जाएंगे। जैसे कि अगर मैं आपसे बोलूँ, अब हम सोचें कि सबसे पहले तो हमने लैंड को प्रिपेयर कर लिया, लूजन कर लिया ताकि हम उसमें क्रॉप सो कर पाए, हमने सोइंग कर ली यूनिफॉर्म तरीके से, सीड ड्रिल यूज़ कर लिया। अब what do you think next क्या होना चाहिए? हमें जो है सॉइल को इतना न्यूट्रिएंट्स दे देना चाहिए ताकि क्रॉप्स अच्छे से ग्रो कर पाए, ताकि क्रॉप्स को खाना मिल पाए। आप ही बताइए, अगर आपको ग्रो करना होता है तो आपकी ग्रोइंग एज में आपके पेरेंट्स आपको क्या देते हैं खाने के लिए? दे गिव यू मिल्क, आपको मिल्क दिया जाता है बिकॉज मिल्क जो है वो आपको स्ट्रॉन्ग बनाता है, ग्रोथ में हेल्प करता है। अगेन आपको प्रोटीन रिच फूड दिया जाता है, ऐसा फूड दिया जाता है जो न्यूट्रिएंट्स में रिच हो। तो ये जो सारी चीज़ें होती है ये सप्लीमेंट करती है आपकी ग्रोथ को, आपको ग्रो करने में हेल्प करती है। तो सिमिलरली प्लांट्स के लिए खाना क्या होता है? तो प्लांट्स के लिए खाद, जैसे कि मैन्योर कहते हैं, खाद वो बहुत ज़रूरी होती है। और मैन्योर तो आप ऐसे याद कर सकते हैं, कुछ नेचुरल होता है, फर्टिलाइजर कुछ आर्टिफिशियल होता है। Manure is natural, fertilizer is artificial. तो नेचुरल और आर्टिफिशियल में से प्लांट्स के लिए क्या सबसे अच्छा होगा? नेचुरल। तो डेफिनेटली मैन्योर्स प्लांट्स के लिए अच्छे हैं और उन्हीं की क्या-क्या एडवांटेजेस होती है ये हम डेफिनेटली देखेंगे, और फर्टिलाइजर्स क्या होते हैं ये भी हम देखेंगे। बट सबसे पहले हम बात करेंगे मैन्योर्स के बारे में। तो मैन्योर्स की अगर मैं बात करूँ तो मैन्योर्स करते क्या है? मैन्योर्स जो काम नेचुरली करते हैं वो होता है न्यूट्रिएंट्स ऐड करते हैं सॉइल में, ताकि जो हमारा क्रॉप है वो हेल्दी हो और वो इजीली जो है उसकी ग्रोथ को सप्लीमेंट कर देते हैं मैन्योर्स। और मैन्योर्स क्या करते हैं, वो ऐसे माइक्रो, वो बनते कैसे हैं? सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यही आता है कि मैन्योर्स बनते कैसे हैं। तो आप सबको पता है जब भी प्लांट्स और एनिमल्स व्हेन दे डाई तो क्या होता है, हमने पढ़ा है डिकम्पोजर्स आके प्लांट्स और एनिमल्स की बॉडी को डिकम्पोज कर देते हैं और वो जो ऑर्गेनिक वेस्ट होता है वो सॉइल में वापस चले जाता है और यही तो क्या होता है, मैन्योर। और ये बनता कैसे है? By decomposers which can be micro organisms also. तो जो भी प्लांट्स और एनिमल्स की डेड बॉडीज के न्यूट्रिएंट्स होते हैं वो वापस किस में चले जाते हैं? सॉइल में। तो this is how manures are form naturally. अब फर्टिलाइजर्स कैसे फॉर्म होते हैं? फर्टिलाइजर्स फैक्ट्रीज में बनते हैं और वो क्या होते हैं? वो एक्सटर्नली प्रिपेयर होते हैं, वो आर्टिफिशियल होते हैं। अब आर्टिफिशियल होते हैं तो उनको इस तरीके से बनाया जाता है कि सपोज हमने किसी क्रॉप, किसी सॉइल में कोई क्रॉप ग्रो किया, उसने उस सॉइल के सारे न्यूट्रिएंट्स ले लिए। तो सपोज फॉर एग्जांपल अगर मैं बोलूँ वीट मैंने सो किया, अब मैं एक ज़मीन पे बार बार वीट उगाए जा रही हूँ, उगाए जा रही हूँ, उगाए जा रही हूँ और सपोज वीट ने जो है सारा नाइट्रोजन ले लिया उस सॉइल का, तो अब उस सॉइल में नाइट्रोजन तो गायब हो गया। तो मैं एक्सटर्नली आर्टिफिशियली जब मैं उसमें ऐड करूँगी नाइट्रोजन जिसको कि मैं फैक्ट्री में बनाऊंगी, तो वो कहलाएगा फर्टिलाइजर। तो फर्टिलाइजर एक स्पेसिफिक न्यूट्रिएंट में रिच होता है। तो आई होप आपको ये समझ में आ गया हो कि manure natural and fertiliser artificial. तो ऑफकोर्स प्लांट्स के लिए क्या ज़्यादा अच्छा होगा? मैन्योर। सो, अब हम बात करते हैं, हम तो पढ़ ही चुके हैं कि मैन्योर्स कैसे बनते हैं by decomposition of plants and animal waste, जो कि माइक्रो ऑर्गेनिज्म करते हैं। और ये क्या करते हैं? सॉइल को न्यूट्रिएंट देते हैं। अब आपने देखा होगा इस तरीके से जो है ये फर्टिलाइजर्स स्प्रे किए जा रहे हैं और आप ध्यान से देखिए कि इन्होंने खुद ने क्या पहना हुआ है, मास्क। क्या आपको पता है इसका रीजन? क्योंकि ये जो फर्टिलाइजर स्प्रे कर रहे हैं और जो गैस रिलीज हो रही है वो इनको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम कॉज कर सकती है, इनको कोई भी रेस्पिरेटरी डिसीज कॉज कर सकती है। That is why he is wearing mask and spraying the fertilizers. So that is again मैं प्रूव कर सकती हूँ कि फर्टिलाइजर्स कहीं ना कहीं हार्मफुल होते हैं। तो यहाँ पर भी आप देख सकते हैं, यहाँ पर भी स्प्रेड कर रहा है but not using some machine, ऐसे ही manually. So I hope these are clear to you कि क्या फर्टिलाइजर्स होते हैं और क्या मैन्योर्स होते हैं और उनका क्या रोल होता है। अब हम थोड़ा और डिटेल में पढ़ेंगे अबाउट फर्टिलाइजर्स। तो हम पढ़ चुके हैं कि फर्टिलाइजर्स आर्टिफिशियली मेड केमिकल्स होते हैं जो कि एक स्पेसिफिक न्यूट्रिएंट में रिच होते हैं। जैसे कि अगर मैं आपसे बोलूँ एनपीके, ये एक फर्टिलाइजर है, यूरिया, अमोनियम सल्फेट, ये सारे फर्टिलाइजर्स हैं। एनपीके का फुल फॉर्म क्या है?
तो फ्रेंड्स, केमिस्ट्री में Na मतलब कि सोडियम मेटल होता है और P यानी फॉस्फोरस होता है और K यानी पोटेशियम होता है। तो ये जो NPK फर्टिलाइजर है ये किस किस में रिच होगा? सोडियम, फॉस्फोरस एंड पोटेशियम। तो ये इन तीनों में रिच है ये फर्टिलाइजर, और अगर मैं इसको सॉइल में डालूंगी तो ये क्या करेगा? It will increase the these three nutrients in the soil. तो आई होप आपको ये समझ में आ गया है फर्टिलाइजर्स क्या होते हैं, केमिकल्स, क्योंकि वो आर्टिफिशियली इंडस्ट्रीज या फैक्ट्रीज में बनाए जाते हैं। अब अगर मैं आपसे बात करूं कि फर्टिलाइजर्स क्या अच्छे होते हैं, तो हम पहले ही पढ़ चुके हैं केमिकल्स हैं, अच्छे नहीं होते हैं। तो क्या होगा अगर एक्सेसिव यूज ऑफ फर्टिलाइजर्स किया जाए? सबसे पहले तो वो सॉइल की फर्टिलिटी को एक टाइम के बाद डिक्रीज कर देंगे। दूसरी चीज़, वो वाटर पोल्यूशन कॉज करेंगे। तो अगर कोई फर्टिलाइजर्स, जैसे कि हमने पिछली पिक्चर में देखा था कि फर्टिलाइजर्स स्प्रे किए जा रहे हैं, अगर वो पानी मैं आपको बोल दूं कि आपको पीना पड़े तो वो आप में बहुत सारे डिसीजेस कॉज करेगी। तो again they cause water pollution. तो क्या किया जाए, किस तरीके से सॉइल की फर्टिलिटी को बढ़ाया जाए बट कम से कम फर्टिलाइजर्स यूज़ किया जाए, इसका एक तरीका होता है क्रॉप रोटेशन। तो मैं अब आपको बताऊंगी क्रॉप रोटेशन क्या होता है। तो सपोज़ मैं एक एग्जांपल दूं अगर, तो सपोज़ मैंने वीट ग्रो किया अपने क्रॉप्स के ऊपर, अपने सॉइल के ऊपर मैंने वीट सो किया, वीट मैंने ग्रो किया। अब वीट के बाद मैं उस पर नेक्स्ट कल्टीवेशन सपोज किसी और क्रॉप का कर देती हूँ, सपोज राइस का कर देती हूँ, तो क्या होगा, वीट ने जो न्यूट्रिएंट्स लिए वो न्यूट्रिएंट्स राइस नहीं लेगा, वो कोई और न्यूट्रिएंट्स ले लेगा सॉइल से। फिर ऑल्टरनेशन में मैं वीट राइस वीट राइस ऐसे ऐसे ग्रो कर रही हूँ, पर अगर मैं हर बार वीट ग्रो कर रही हूँ या फिर हर बार राइस ग्रो कर रही हूँ तो इससे क्या होगा, सॉइल को टाइम ही नहीं मिलेगा कि वो अपने न्यूट्रिएंट्स को रिस्टोर या रिप्लेनिश कर पाए। That is why alternate growing of crops, which is known as crop rotation, helps the soil to replenish the nutrients. तो इसीलिए क्रॉप रोटेशन जो है वो एक ऐसा तरीका है जिसमें बहुत ज़्यादा एक्सेसिव फर्टिलाइजर्स को यूज़ किए बिना भी सॉइल की फर्टिलिटी को मेंटेन किया जा सकता है। तो आई होप आपको ये समझ में आ गया है। तो अब नेक्स्ट हम पढ़ेंगे फर्टिलाइजर्स और मैन्योर्स के बीच के डिफरेंस में, बट उसके पहले मैं ये चाहती हूँ कि आप ये फर्टिलाइजर प्लांट देख लें और ये फर्टिलाइजर्स की कुछ बॉटल्स में भी आपने देखी हो।
जो कि यूज़ हो यूज़ करते हैं फार्मर्स और ये एक फर्टिलाइज़र प्लांट है, यानी कि यहाँ पर फर्टिलाइज़र इस फैक्ट्री में मैन्युफैक्चर किया जाता है। तो आइए अब हम नेक्स्ट पढ़ते हैं differences between manure and fertilizer. तो पहली चीज़ तो हमने पढ़ ली कि आर्टिफिशियली जो केमिकल सिंथेसाइज होते हैं फैक्ट्रीज में उनको हम क्या बोलते हैं, फर्टिलाइजर्स। और जो कि एक्चुअल में खुद ब खुद फार्म्स में ही by decomposition of dead plants and animals से खुद ब खुद ही बनाए जा सकते हैं, उनको हम क्या बोलते हैं, मैन्योर्स। तो पहला पॉइंट तो ये हो गया कि मैन्योर्स जो हैं वो नेचुरली बन जाते हैं और वो जो है क्या होते हैं, by decomposition of micro organisms बनते हैं। तो that is why the first point says कि मैन्योर एक नेचुरल सब्सटेंस है और जो है हमारा फर्टिलाइज़र वो क्या है, वो इनऑर्गेनिक सॉल्ट्स है, यानी कि आप कह सकते हैं केमिकल्स हैं। तो अगेन हम सेकंड पॉइंट भी पढ़ चुके हैं, ये फैक्ट्रीज में बनते हैं, ये फील्ड्स में ही बन जाते हैं। नेक्स्ट, अगर मैं आपसे बोलूँ क्या फर्टिलाइजर सॉइल में ह्यूमस ऐड करेगा? नहीं। ह्यूमस जो है वो top most layer of soil होती है जो सॉइल फर्टिलिटी को बहुत ज़्यादा बढ़ा देती है। और वो कैसे बनती है? जब डेड प्लांट्स और एनिमल्स जो है वो डिकम्पोज हो जाए उससे। तो क्या फर्टिलाइजर्स जो कि फैक्ट्रीज में आर्टिफिशियली बनते हैं, क्या वो ह्यूमस ऐड कर पाएंगे सॉइल में? नो। बट क्या आपके मैन्योर्स ऐड कर पाएंगे? Yes. So that is why manures जो है वो फर्ट वो प्रोवाइड करते हैं ह्यूमस टू द सॉइल, बल्कि फर्टिलाइजर्स ऐसा नहीं करते। अगेन एक जो छोटी सी डिसएडवांटेज है फर्टिलाइज़र की वो ये है कि फर्टिलाइज़र सब जैसे हमने पढ़ा था N P K is a fertilizer, तो वो सोडियम, पोटेशियम और फॉस्फोरस में सॉइल को रिच कर देता है। मैन्योर्स स्पेसिफिकली किसी एक पर्टिकुलर न्यूट्रिएंट में सॉइल को रिच नहीं कर पाते। मैन्योर्स को मैं एक तरीके से कह सकती हूँ मैन्योर्स स्लो है, फर्टिलाइजर्स फास्ट है। बट हम सबको पता है फास्ट होने की वजह से ही फर्टिलाइजर्स जो है वो सॉइल के लिए इतने फ्रूटफुल नहीं होते हैं, वो सॉइल पोल्यूशन, वो soil and water pollution दोनों कॉज करते हैं। मैन्योर्स नेचुरल होते हैं, भले वो स्लो होते हैं बट उनका इस तरीके का कोई रोल नहीं होता, कोई नेगेटिव रोल उनका नहीं होता। तो अगर मैं देखूँ तो प्रॉस एंड कॉन्स तो हर ही चीज़ के होते हैं। तो जो हमारा ये लास्ट पॉइंट है ये हमें ये बोलता है कि फर्टिलाइज़र एक बहुत ही रिच कर देते हैं न्यूट्रिएंट्स में और मैन्योर्स उतना रिलेटिवली रिच नहीं कर पाते हैं।
बट ये सिर्फ एक ही डिसएडवांटेज है मैन्योर्स की, जो कि फर्टिलाइजर्स की नहीं है। बाकी सारी एडवांटेजेस हमें मैन्योर्स की होती है। तो आई होप ये आपको समझ में आ गया। और अब मैं एक और बार डिटेल में आपको बताऊंगी मैन्योर्स की इम्पोर्टेंस के बारे में, मैन्योर्स के एडवांटेजेस के बारे में। तो सबसे पहली चीज़ तो ये है, मैन्योर अगर सॉइल में ऐड कर दिया जाए तो उसकी वाटर होल्डिंग कैपेसिटी बढ़ जाती है। क्यों? क्योंकि सॉइल जो है वो पोरस हो जाता है और वाटर को जो है वो होल्ड कर पाता है। और सॉइल के पोरस होने की वजह से क्या होता है, पोर्स आ गई, यानी एक्सचेंज ऑफ गैसेस भी आसान है, यानी कि जो भी गैसेस प्लांट्स को चाहिए होती है सॉइल के अंदर, वो गैसेस जो है वो आ सकती है, ट्रैप हो सकती है। So that is why exchange of gases is also possible. And जो भी माइक्रोब्स होते हैं, जो भी सॉइल के फ्रेंडली होते हैं, वो माइक्रोब्स भी मैन्योर्स के साथ साथ सॉइल में आ जाते हैं और वो सॉइल या फार्मर के फ्रेंड होते हैं। एंड ऑफ कोर्स जो भी सॉइल है उसका टेक्सचर इम्प्रूव हो जाता है, यानी सॉइल की क्वालिटी अच्छी हो जाती है अगर उसमें खाद यानी कि मैन्योर डाला जाए। ये तो आई एम श्योर आपने अपने गार्डनर के मुंह से हमेशा ही सुना होगा। तो आई होप आपको ये डिफरेंस, ये जो एडवांटेजेस हैं मैन्योर की, जो कि ऑर्गेनिक सब्सटेंस होता है, वो क्लियर है। हमारी नेक्स्ट वीडियो में हम इसी चैप्टर को आगे पढ़ेंगे। Till then thank you. Hello friends, welcome to Magnet Brains. आज हम पढ़ेंगे about crop production and management. ये class 8 Science का टॉपिक है। सो, uh, हमने इसकी प्रीवियस वीडियो में मैन्योर्स और फर्टिलाइजर्स के बारे में पढ़ा था और कैसे वो सप्लीमेंट की तरह एक्ट करते हैं क्रॉप को ग्रो करने में। आज की वीडियो में हम फर्दर पढ़ेंगे about next important step which is irrigation. तो इरिगेशन का क्या मतलब है भाई? प्लांट्स को ग्रो होने के लिए, क्रॉप्स को प्लांट्स में कन्वर्ट होने के लिए क्या चाहिए? Other than sunlight, manures and fertilizers, water is also needed. Why? Water नहीं होगा तो जर्मिनेशन ऑफ सीड्स कैसे होगा? तो that is why water is necessary for plants. और जो सारे न्यूट्रिएंट्स होते हैं सॉइल से क्रॉप तक कैसे पहुंचते हैं? बिकॉज वो वाटर में डिसॉल्व हो जाते हैं और फिर ट्रांसपोर्ट होते हैं थ्रू वाटर। तो ये जो प्रोसेस है इस सब के लिए क्या रिक्वायर्ड है? वाटर। और क्रॉप लैंड्स को, फील्ड्स को वाटर देने के प्रोसेस को ही बोला जाता है इरिगेशन।
तो इरिगेशन क्या करता है? क्रॉप्स को वाटर प्रोवाइड करता है। बहुत बड़ी बड़ी फील्ड्स होती है, पूरी फील्ड में पानी कैसे पहुंचाया जाए? एक बाल्टी से तो मैं पानी नहीं डाल सकती पूरी फील्ड में। इसके लिए बहुत सारे सिस्टम्स होते हैं जिनके बारे में कि हम पढ़ेंगे। जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं, यहाँ पर जो है वाटर कॉलम्स रन कर रहे हैं ताकि पूरी की पूरी जो फील्ड है उसमें पानी जा सके। अगेन यहाँ पर आप देख रहे हैं, या यहाँ पे ये पानी स्प्रिंकल हो रहा है, ये स्प्रिंकलर सिस्टम है। इससे पूरे के पूरे फील्ड को आप देख सकते हैं पानी मिल रहा है। सारा इसका कवरेज जो है पूरा जो है फार्म एरिया पे होता है और वहाँ पर हर एक क्रॉप को वाटर मिल जाए, ये इसका सोल पर्पस होता है। सो, अगर मैं आपसे पूछूं, हम इरिगेशन से वाटर प्रोवाइड करते हैं, विंटर सीजन में ज़्यादा इरिगेशन की नीड होगी या फिर समर सीजन में? हम सबको पता है जो प्लांट्स की लीव्स होती है उनके थ्रू पानी कंटिन्यूअसली ट्रांसपिरेशन नाम के प्रोसेस से जो है पानी इवेपोरेट होता रहता है। तो अब ये समर सीजन में एवेपोरेशन का रेट बढ़ जाएगा, जिसकी वजह से वाटरिंग या इरिगेशन की फ्रीक्वेंसी कब ज़्यादा होनी चाहिए? समर सीजन में as compare to winter season. अब आप इरिगेशन करेंगे कैसे? बहुत सारे तरीके हैं, tube wells, wells, rivers, ponds, lakes, canals, dams, rivers, इन सब जगहों से हम वाटर को जब फील्ड्स पर डालते हैं, इसी प्रोसेस ऑफ वाटरिंग को हम इरिगेशन बोलते हैं। जैसे कि डैम्स को कंस्ट्रक्ट कर लिया जाता है, रेनी सीजन में पानी स्टोर कर लिया जाता है और समर सीजन में इरिगेशन के लिए यूज़ कर लिया जाता है। तो I hope this is clear to you. अब हम थोड़े से और मेथड्स uh, देखेंगे इरिगेशन के। ये तो हमने इन जनरल पढ़ लिया है मेथड्स ऑफ इरिगेशन, बट हम कुछ और स्पेसिफिक मेथड्स देखेंगे कि पुराने ज़माने के लोग क्या यूज़ करते थे और आज के ज़माने में हम कौन सी मशीन्स यूज़ करते हैं इरिगेशन के लिए। सो, सबसे पहले हम ट्रेडिशनल मेथड्स की बात करेंगे। So what about traditional means जो पुराने ज़माने के मेथड्स हैं। तो उसमें क्या होता था, ज़्यादातर जो सिस्टम होता था वो मैनुअल होता था, यानी कि फार्मर्स जो है वो लेबोरियस तरीके से इरिगेशन करते थे। तो आइए हम कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं। जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं राहत, ढेकली, और ये आपका चेन पंप। तो कुछ ये जो चार सिस्टम्स हैं ये सबसे ज़्यादा ट्रेडिशनल मेथड्स थे इरिगेशन के। मोट, चेन पंप, ढेकली, राहत। तो मोट यानी कि पुली सिस्टम, जैसे कि आप लिखा हुआ देख सकते हैं, इसमें क्या होता है, जो हमारे वेल्स होते हैं हम उसमें से पानी कैसे निकालते हैं, वो एक पुली ही तो होती है जो राउंड होती है और उसके थ्रू, रोप के थ्रू हम बकेट को पानी के अंदर डालते हैं, बकेट फिल होती है, उसे निकाल लेते हैं और फिर उसे जो है लैंड पे हम स्प्रेड कर देते हैं उस वाटर को through the bucket. So that is a moat. Next is chain pump. तो चेन पंप में क्या होता है, एक लॉन्ग चेन होती है जिसमें कि बहुत सारे सर्कुलर डिस्क्स होते हैं जिसमें कि पानी भर जाता है और फिर वो हम एग्रीकल्चरल लैंड पे जाकर छोड़ देते हैं, तो वहाँ पर पूरा का पूरा वो जो है वाटर को स्प्रेड कर देता है। Again if I talk about ढेकली, what is ढेकली? ढेकली is the use of ropes. अगर मैं रस्सी के थ्रू एक किसी भी कंटेनर में रस्सी के थ्रू जो है बहुत सारे कंटेनर्स अटैच करके उसे अपनी इरिगेशनल लैंड पर जाकर छोड़ दूं, that is nothing but a ढेकली। जैसे कि आप यहाँ पर देख भी सकते हैं, रोप्स का यूज़ किया जाता है बेसिकली, और जो है रोप्स के यूज़ के थ्रू कंटेनर्स में डाला जाता है पानी और <clears throat> एक्सक्यूज मी, तो फिर वो आपके सारे के सारे इरिगेशनल लैंड पर ले जाया जाता है। देन राहत, तो राहत में क्या होता है, एक जैसे कि मैं आपको डायग्राम यहाँ दिखा सकती हूँ, ये एक स्फेरिकल व्हील है। तो ये स्फेरिकल व्हील के एंड्स पर क्या अटैच्ड है, जैसे कि आप देख सकते हैं बहुत सारी छोटी छोटी बकेट्स। इन बकेट्स, चेन ऑफ बकेट्स को व्हील से अटैच करने वाले सिस्टम को ही राहत बोला जाता है। और फिर जब ये व्हील घूमेगा तो इन बकेट्स से पानी जो है वो फील्ड में स्प्रेड हो जाएगा and irrigation process will be completed. तो आइए मैं आपको एक और बार इन सभी सिस्टम्स के डायग्राम, एक और बार इमेजेस दिखाती हूँ। <clears throat> Moat which is your pulley system, राहत स्फेरिकल व्हील से बहुत सारे आपके बकेट्स अटैच्ड हैं, और यहाँ हम देख सकते हैं not only human beings that is manual labour, but cattle is also involve, यानी काउ, बफेलो, ये भी इन्वॉल्व है, राइट। तो ये जो प्रोसेस है ये काफ़ी लेबोरियस है। Again here you can see chain pump and ढेकली। तो these are the few systems जो कि ट्रेडिशनली यूज़ किए जाते थे, अब क्यों नहीं यूज़ किए जाते, अब क्या मॉडर्न टेक्निक्स आ गई हैं। तो <clears throat> अब जो यूज़ होता है इरिगेशन के लिए वो डिफरेंट टेक्निक्स होती है। क्यों? सबसे पहला कंसिडरेशन होता है वाटर को इरिगेशन में यूज़ करना, बट वाटर को वेस्ट नहीं करना। तो हमें वाटर का यूज़ इस तरीके से करना है कि सॉइल, अ, ऐसा ना हो कि एक पार्ट ऑफ लैंड पे बहुत ज़्यादा वाटर आ रहा हो और दूसरे पार्ट ऑफ लैंड पे वाटर जा ही नहीं रहा है। तो एफिशिएंसी इंप्रूव करनी है, वाटर कंजम्पशन रिड्यूस करना है, मैनुअल लेबर रिड्यूस करनी है। ये तीनों रीजंस की वजह से जो एक्चुअली में अब यूज़ किया जाता है that is known as the modern methods of irrigation, जिसमें कि हम सबसे पहले पढ़ेंगे अबाउट स्प्रिंकलर सिस्टम। तो जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं ये स्प्रिंकलर है। अब सबसे पहले तो ये पानी बहुत ज़्यादा नहीं बल्कि ड्रॉपलेट्स के फॉर्म में यहाँ से प्रेशर पे जा, प्रेशर से जा रहा है। सबसे पहले तो आप ये देख सकते हैं ये सॉइल से परपेंडिकुलरली अटैच्ड है, तो ये परपेंडिकुलर है, इसमें बहुत सारे नोजल्स हैं और नोजल्स की मदद से क्या होगा, वाटर स्प्रिंकल हो जाएगा through the entire field. So I hope sprinkler system is clear to you. जैसे ही मैं स्प्रिंकलर, अ, सिस्टम की अगर मैं बात करूँ तो सबसे पहले तो ये इलेक्ट्रिसिटी ड्रिवन होगा। जैसे ही मैंने स्विच ऑन किया, रेगुलर इंटरवल्स पे क्या होगा, पानी पूरे के पूरे इरिगेशन लैंड पे स्प्रेड हो जाएगा या कि स्प्रिंकलर, स्प्रिंकल हो जाएगा। तो I hope this is clear to you. अब ये जो स्प्रिंकलर सिस्टम है इसके भी कुछ डीमेरिट्स हैं जिसकी की वजह से हम यूज़ करते हैं आजकल drip irrigation. So drip irrigation is the best technique of irrigation. Why? Sprinkler system के क्या, अ, मैं कह सकती हूँ डिसएडवांटेज है कि ड्रिप सिस्टम बहुत अच्छा माना जाता है। बेसिकली स्प्रिंकलर सिस्टम क्या करता है, एक परपेंडिकुलर पाइप होता है और नोजल के थ्रू स्प्रिंकल होता है वाटर, तो वो वाटर क्रॉप की लीव्स, स्टेम वहाँ पर भी स्प्रिंकल होता है जहाँ वो रिक्वायर्ड नहीं है। एक्चुअली में ग्रो होने के लिए क्रॉप्स को क्या चाहिए, रूट्स पे water is required. That is soil को हमें प्रॉपरली वाटर करना है ताकि रूट्स वहाँ से वाटर अब्जॉर्ब करें एंड फिर वो वाटर ट्रांसपोर्ट तो हो ही सकता है वाया द ट्रांसपोर्टेशन ट्यूब्स जिनके बारे की हमने पढ़ा था xylem and phloem class 7 science में। तो मेन, अ, जो ड्रिप सिस्टम यूजफुल है, एक बहुत ही बड़ा बून है, वो है ड्राई रीजन्स में। जैसे कि अगर मैं राजस्थान की बात करूँ, अगर गुजरात की बात करूँ, तो वहाँ पर पानी की वैसे ही कमी है, तो हम पानी का वेस्टेज 1% भी नहीं सोच सकते। तो that is why what we need to do is we need to follow the drip system, ताकि वाटर जो है डायरेक्टली रूट्स के पास जाए, वाटर वेस्टेज ना हो। तो आई होप, अ, आपको ड्रिप सिस्टम समझ में आ गया होगा, जो कि आजकल यूज़ किया जाता है मोस्ट कॉमनली फॉर इरिगेशन।
नेक्स्ट, चलिए ये सब तो अभी जो हमने मेथड्स देखी, प्रिपरेशन ऑफ सॉइल हमने देखा, हमने सोइंग देखी, हमने मैन्योर फर्टिलाइज़र ऐड करा, हमने वाटर ऐड करा। अब होता क्या है, क्रॉप्स के साथ साथ कुछ ऐसे सब्सटेंसेस भी ग्रो हो जाते हैं जो क्रॉप्स को कंपटीशन देने लगते हैं, वो भी पानी लेने लग जाएंगे, वो भी मैन्योर फर्टिलाइज़र लेने लग जाएंगे, तो क्रॉप को नहीं मिलेगा। तो ऐसे अनवांटेड सब्सटेंसेस को हम कहते हैं वीड्स। और वीड्स जो है वो क्रॉप्स के साथ ही ग्रो हो जाते हैं, सनलाइट है, वाटर है, मैन्योर्स है। क्या ये वीड्स आ, आ, हमारे को चाहिए? नहीं, तभी हम इनको अनवांटेड बोलते हैं। और इन वीड्स को रिमूव कैसे किया जा सकता है? मैनुअली। एक खुरपी लीजिए और जहां वीड ग्रो हो रहा है खुरपी से उसे नीचे से ही सॉइल के थ्रू निकाल बाहर कीजिए, मैनुअली यूजिंग अ खुरपी। और इसके अलावा क्या, जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं, ये इसके अलावा दूसरी जो चीज़ है वो कर रहा है, कुछ स्प्रे कर रहा है, कुछ स्प्रे किया जाता है, वो होते हैं वीडीसाइड्स। वीड यानी अनडिजायरेबल प्लांट्स जो प्लांट्स के क्रॉप्स के साथ ग्रो होते हैं, और साइड्स यानी किलिंग। तो वीड्स को किल करने वाले सब्सटेंसेस को हम वीडीसाइड्स बोलते हैं। तो वीडीसाइड्स यानी कि वीड्स को किल करने वाले सब्सटेंसेस, और वो अगेन केमिकल्स होते हैं। तो वो केमिकल्स जब हम फील्ड पे स्प्रे करते हैं तो वो क्या करते हैं, वीड्स को किल कर देते हैं ताकि वो कंपटीशन ना दे पाए हमारे क्रॉप्स को। तो आई होप आपको ये पूरा प्रोसेस समझ में आ गया है। और रिमूवल जो मैं कर रही हूँ वीड्स का, उस प्रोसेस को मैं बोलती हूँ वीडिंग। वीड्स अनडिजायरेबल प्लांट्स होते हैं, वो ग्रोथ ऑफ प्लांट्स को अफेक्ट करते हैं, उनको हम खुरपी से रिमूव कर सकते हैं या फिर वीडीसाइड्स स्प्रे कर सकते हैं यूजिंग अ स्प्रेयर। तो I hope protection from weeds क्यों ज़रूरी है ये आपको समझ में आ गया होगा। अब इन सब प्रोसेसेस के बाद क्या होता है? हार्वेस्टिंग। हार्वेस्टिंग यानी अब जब क्रॉप्स पूरे ग्रो हो चुके हैं, अब उनको रिमूव करना। अब जो है जैसे कि सपोज मैं मैंने वीट ग्रो किया तो वो सीड्स को मैं रिमूव जब करती हूँ, क्रॉप को जब मैं रिमूव करती हूँ प्लांट से, that is known as harvesting. कैसे हार्वेस्टिंग की जा सकती है? आपने देखा होगा कट करते हुए एक यू शेप्ड, जी हाँ, जैसे कि यहाँ है सिकल से, तो ये ये जो आपका सिकल है इससे आप क्या करते हैं, क्रॉप्स को कट कर सकते हैं। That is nothing but harvesting, यानी cutting of crops. The Harvesting is done by a sickle और ये अगेन मैनुअली हो रहा है, तो इसमें बहुत टाइम कंज्यूमिंग होगा। तो आजकल जो यूज़ किया जाता है हार्वेस्टिंग के लिए that is known as a combine. तो व्हाट इज़ अ कंबाइन ये मैं आपको बताऊंगी, बट सबसे पहले हमें ये देखना है कि हार्वेस्ट जो होता है या तो सिकल से हो सकता है या फिर हार्वेस्टर से हो सकता है। तो सिकल से मैनुअली होगा, हार्वेस्टर तो एक मशीन है। बट क्रॉप के साथ साथ, जैसे कि अगर मैं वीट का एग्जांपल दूं, वीट के बाहर एक छिलका भी होता है जिसको हम बोलते हैं शाफ। तो वो हमें, वो तो हम खाते नहीं है, हमें शाफ को वीट से सेपरेट करना होता है और इस प्रोसेस को हम बोलते हैं विनोइंग। तो अगर मैंने शाफ को ग्रेन से सेपरेट किया बाय विनोइंग, ये काम मैनुअली करना तो बहुत टाइम कंज्यूमिंग होगा, बट अगर इसको कोई मशीन कर दे, यानी कि मशीन हार्वेस्ट भी कर दे, यानी कट भी कर दे और शाफ्ट से अलग भी कर दे ग्रेन को, यानी विनोइंग भी कर दे, तो winnowing plus harvesting combined is done by this combine. तो ये दोनों चीज़ों को करता है कंबाइंडली, इसलिए इसका नाम क्या है, कंबाइन। तो यहाँ पे ये क्या कर रहा है, harvesting as well as winnowing. तो आई होप अब आपको कंबाइन का फंक्शन समझ में आ गया होगा। हार्वेस्ट फेस्टिवल क्या होता है? हार्वेस्ट फेस्टिवल एक सेंस होता है गुड फीलिंग का, and that everything is fine. अगर हार्वेस्ट अच्छी आती है तो आपने देखा होगा सेलिब्रेशन होता है, क्योंकि फार्मर्स सेलिब्रेट करते हैं कि आज इस साल तो फसल बहुत अच्छी आई है, यानी कि उनको बहुत ही प्रॉफिट्स होते हैं और वो फेस्टिवल्स के फॉर्म में इन्हें सेलिब्रेट करते हैं, जैसे कि बिहू असम में, पोंगल एट्सेट्रा। तो ये जो सेंस ऑफ वेलबींग वाले बैसाखी इन पंजाब, तो ये जो फेस्टिवल्स हैं इनको हम हार्वेस्ट फेस्टिवल्स बोलते हैं। तो आई होप हार्वेस्टिंग आपको क्लियर है। अब क्रॉप्स को हमने कट कर लिया, क्लीन कर लिया, इसके बाद क्या क्या हम उन्हें खुले में छोड़ सकते हैं? नहीं, क्योंकि बहुत सारे बैक्टीरिया, माइक्रो ऑर्गेनिजम्स उन पे अटैक करेंगे। तो हमारे को उनको प्रॉपरली स्टोर करना पड़ेगा ताकि हम उन्हें फ्यूचर में यूज़ करने के लिए उन्हें क्लीन और प्रॉपर तरीके से यूज़ कर पाए। तो हमें उसके लिए प्रॉपर स्टोरेज करना होगा। तो आइए देखते हैं, next is storage. After harvesting is storage. तो स्टोरेज की क्या नीड है? क्योंकि बहुत सारे माइक्रो ऑर्गेनिजम्स जो हैं वो अटैक कर देते हैं, इंसेक्ट्स, रैट्स, ये सब हमारे जो है गेहूं को जो है ख़राब कर सकते हैं। तो आपने देखा होगा कि आपकी मदर कुछ आर्टिफिशियल टैबलेट्स डाल के रखती है राइस में, पल्सेस में। ये सारी टैबलेट्स क्या करती है? अटैक ऑफ द माइक्रो ऑर्गेनिजम्स को प्रिवेंट करती है। सिमिलरली आपने देखा होगा कभी-कभी नीम लीव्स ऐड कर दी जाती है, सूखी dried neem leaves. Again moisture मुझे फूड में नहीं चाहिए। जैसे ही अगर, अ, अगर मैं बोलूँ कि कुछ भी गीला हुआ, हल्का सा भी कहीं पे भी गीलापन आया तो क्या होगा, माइक्रोब्स के अटैक के चांसेस बढ़ जाएंगे। तो इसीलिए ड्राइड नीम लीव्स को रखा जाता है ताकि जो हमारा, अ, जो हमारे वीट के कैंस होते हैं, जो हम घर पे अपने मदर्स को देखा होगा, वो इसीलिए यूज़ करती है ड्राइड नीम लीव्स ताकि वो प्रोटेक्ट कर सके ग्रेन को from attack of any, uh, infection, any microbes. और ये तो हम, हम, हमने हमारे घर की बात कर ली। लार्ज स्केल पे सिलोज, ग्रेनरीज, मेटालिक बिन्स ये सब यूज़ किए जाते हैं। जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं, यहाँ पर वीट को किस तरीके से, अ, जो है स्टोर किया जा रहा है जूट के गनी बैग्स में। तो इससे क्या होता है, ये जो, अ, बैग्स होते हैं ये एक मोटे कपड़े के बने होते हैं जो कि कोई भी, अ, मॉइस्चर या वाटर से जो है आपके क्रॉप्स का कांटेक्ट जो है अवॉइड कर देते हैं। अगेन ये जो है ये बड़े-बड़े सिलोज का एग्जाम्पल है और इसमें हम क्या करते हैं, we can store the grains. तो आई होप ये आपको समझ में आ गया हो कि स्टोरेज क्यों ज़रूरी है, ताकि रैट्स, इंसेक्ट्स, अ, आपके माइक्रोब्स अटैक ना करें और फूड को ख़राब ना करें। हमने अभी तक प्लांट्स के बारे में बात करी, बट आई एम श्योर आपकी मदर जब मिल्क मैन से मिल्क लेने जाती होंगी तो आपने देखा होगा कि मिल्क मैन के घर में बहुत सारी काउज और बफेलोज हैं जिनमें से कि वो दूध एक्चुअली में निकाल रहा होता है। तो प्लांट्स और एनिमल्स का यूज़ करना for the products they give is known as rearing animals on a large scale and this is known as animal husbandry. तो यहाँ आप एग्जाम्पल्स देख सकते हैं। जब आप चिकन लेने जाते हैं तो चिकन शॉप से आपको पता है कि हम जब तक पैसे नहीं देंगे हमें चिकन नहीं मिलेगा, तो हम रियर कर रहे हैं एनिमल्स को for their products. This is known as animal husbandry. Excuse me. So I hope this is clear to you. हमारी नेक्स्ट वीडियो में हम इस चैप्टर के फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चंस पढ़ेंगे। Till then thank you. Hello everyone, welcome to Magnet Brains. आज हम पढ़ेंगे about crop production and management. तो इसके पहले की वीडियोस में हमने इस चैप्टर को डिटेल में स्टडी किया है और आज की हमारी इस वीडियो में हम पढ़ेंगे इस चैप्टर के इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस जो कि NCERT क्वेश्चंस हैं। तो आइए let's begin. Select the correct word from the following. The same kind of plants grown and cultivated on a large scale at a place is called. तो जो प्लांट एक ही जगह पे कल्टीवेट किया जाता है उसे बोला जाता है क्रॉप।
Next, the first step before growing of crops is dash of soil. तो पहले उगाने के पहले सॉइल को प्रिपेयर करना पड़ता है। So it is preparation of soil. Damaged seeds would dash on top of water. तो हमने एक एक्टिविटी भी परफॉर्म करी थी जिसमें हमने ये देखा था कि डैमेज सीड जो है वो फ्लोट करते हैं और जो गुड क्वालिटी ऑफ सीड्स होते हैं वो हॉलो नहीं होते, इसलिए वो सिंक कर जाते हैं। For growing of a crop sufficient sunlight and dash and dash are required. तो हमें पता है प्लांट्स को ग्रो करने के लिए वाटर, न्यूट्रिएंट्स और सनलाइट, ये तीनों चीजें ही चाहिए और ये तीनों चीजें उसे लाइक न्यूट्रिएंट्स और वाटर उसे सॉइल से मिलता है and sunlight directly. So I hope ये क्वेश्चंस आपको क्लियर है। Next, match the following. Kharif crops. तो क्या आपको यहाँ, अ, बी सेट में कोई खारिफ क्रॉप्स दिख रहे हैं? Paddy and maize. So paddy and maize are kharif crops. Rabi crops, rabi crops को हमें यहाँ से ढूंढना है। Wheat, grain and pea are rabi crops. Next, chemical fertilizers. Chemical fertilizers के एग्जाम्पल्स होते हैं urea and superphosphate. Organic manure जो कि एनिमल एक्सक्रीटा, काउडंग और यूरिन से मिलके बनता है। तो ऑर्गेनिक उसे इसीलिए ही तो कहते हैं क्योंकि वो काउडंग और animal excreta, waste and dead bodies of of plants and animals से हमें मिलता है, उनके डिकम्पोजिशन से। Similarly rabi and kharif crop के एग्जाम्पल्स हम पढ़ चुके हैं एंड केमिकल फर्टिलाइजर्स के कुछ नेम्स भी हम देख चुके हैं। Uh, give exam two examples of kharif crop. तो अभी अभी हमने देखा paddy, maize, these are examples of kharif crop. Rabi crop, wheat, pea, gram, etcetera. So these are examples of rabi crop. Write a paragraph in your own words for a preparation of soil. तो preparation of soil क्या होता है? यानी कि हमें soil को prepare करना है crops को sow करने से पहले। क्यों ये ज़रूरी है? अगर हम, अ, सॉइल को प्रिपेयर नहीं करेंगे यानी उसे लूजन नहीं करेंगे तो क्या होगा, सीड्स उसके अंदर आराम से जा नहीं पाएँगे। सीड्स जाने के बाद उन्हें एयर नहीं मिल पाएगी। तो ये सारी चीज़ों के लिए हम क्या करते हैं, सॉइल को अच्छे से लूजन कर देते हैं ताकि कि हम उसमें सोइंग कर पाएँ। तो सो प्रेपरेशन ऑफ सॉइल यानी कि लूजनिंग ऑफ सॉइल, इससे क्या होता है, रूट्स पेनिट्रेट कर जाती है डीप इनटू द सॉइल, जिसकी की वजह से जो है आराम से ब्रीथ भी कर पाती है वो, क्योंकि सॉइल लूज होता है। एंड ये किससे करते हैं हम, प्लाउ से। तो हमने पढ़ा था कि ploughing is done, ploughing is nothing but the loosening of soil and it is done with the help of a plough, जिसके कि हमने पार्ट्स भी पढ़े थे, प्लाउ शाफ्ट। नेक्स्ट सोइंग। तो सोइंग क्या होता है? Putting of seeds, sowing of seeds. तो अब हमने जब लूजन कर लिया है सॉइल को तो हम सीड्स सो करेंगे। तो sowing is the putting of seeds into the, uh, soil. Sowing को हम कैसे करते हैं, हमने देखा है कि आजकल मॉडर्न डे, uh, टेक्निक्स जो यूज होती है जिसका कि नाम है सीड ड्रिल। सीड ड्रिल में लॉन्ग क्लॉज होते हैं जिसमें कि सीड्स को हम पुट कर देते हैं और वो पूरा का पूरा सॉइल के अंदर जाके उसे सीड को जो है, अ, डाल देता है। इससे क्या होता है, सीड्स जो है वो, अ, जो है इंसेक्ट्स, अ, जो है उनसे भी बच जाते हैं, वरना इंसेक्ट्स ही उन्हें, अ, खाकर चले जाते हैं अगर वो ऊपर ऊपर ही रहे तो। इसलिए हम सीड ड्रिल यूज़ करते हैं ताकि वो अंदर तक सीड को जो है डाल दे सॉइल के। So I hope this is clear कि हम सीड ड्रिल यूज़ करते हैं जिसमें शार्प एंड्स होते हैं। नेक्स्ट वीडिंग। तो व्हाट इज वीडिंग? वीड क्या होता है? वीड्स आर अनडिजायरेबल प्लांट्स। ये हमारे क्रॉप्स के साथ वीड्स भी ग्रो होने लग जाते हैं और ये हमें चाहिए नहीं। क्यों? क्योंकि क्रॉप्स के साथ कंपटीशन करते हैं for sunlight, for manure, for water, everything they compete with the, uh, with the main crop. तो हम क्या करते हैं, वीडिंग यानी रिमूवल ऑफ वीड। वीड को रिमूव करने के प्रोसेस को ही हम क्या बोलते हैं, वीडिंग। तो this is known as weeding. Threshing, again जब आपने, अ, सपोज मैं बात करूँ अगर गेहूँ की, तो गेहूँ के आसपास उसका जो छिलका होता है उसको हम बोलते हैं शाफ। तो शाफ को रिमूव करना ग्रेन से, इस प्रोसेस को कहा जाता है थ्रेशिंग। और ये जो थ्रेशिंग का प्रोसेस है इसको आजकल किया जाता है using a modern machine which is known as a combine. So combine is used for threshing and इसको कंबाइन इसलिए बोलते हैं क्योंकि ये हार्वेस्टिंग भी करता है और थ्रेशिंग भी करता है, यानी सीड्स को, अ, रिमूव मतलब सेपरेट भी करता है, कट भी करता है और उसके बाद उसे शाफ्ट से अलग भी कर देता है। तो that is why combine is used for the dual purpose. How are fertilizers different from manure? तो हमको पता है कि भाई फर्टिलाइजर्स तो मैन मेड होते हैं, फैक्ट्रीज में मैन्युफैक्चर करते हैं, बल्कि जो मैन्योर्स होते हैं वो तो ऑर्गेनिक वेस्ट्स के डिकम्पोजिशन से बनते हैं, तो वो प्योर होते हैं, तो वो डिकम्पोजिशन से बनते हैं, इसलिए वो ऑर्गेनिक होते हैं, इसलिए वो सॉइल को लॉस नहीं पहुंचाते बल्कि सॉइल की फर्टिलिटी को एनहांस करते हैं। But what about fertilizers? Fertilizers का, अ, ओवर यूज जो है वो सॉइल को ख़राब कर देता है, उसे एकदम लेस फर्टाइल बना देता है। तो आई होप ये दोनों चीज़ें आपको क्लियर है, इन दोनों के, अ, दोनों में डिफरेंस आपको समझ में आ गया है।
तो this is all about soil, uh, about difference between fertilizers and manures. Next, what is irrigation? Describe two methods of irrigation which conserve water. तो इरिगेशन क्या होता है? Uh, giving water to the crops so that they can grow. So this, uh, giving of water is nothing but known as irrigation, that is watering of crops. तो अब इरिगेशन के हमें दो मेथड्स यूज करने हैं, एक होता है स्प्रिंकलर, स्प्रिंकलर मेथड और दूसरा होता है ड्रिप मेथड। तो स्प्रिंकलर मेथड में क्या होता है, इसमें हम क्या करते हैं, स्प्रिंकल करते हैं, तभी इसका नाम है स्प्रिंकलर मेथड। तो हम स्प्रिंकल करते हैं बहुत ही ज़्यादा, अ, अ, क्रॉप्स को हमें अगर पानी देना हो तो हम क्या करते हैं, जैसे कि बारिश होती है तो ऊपर से, अ, जैसे पानी आता है, तो इस सिस्टम में भी यही होता है कि हम परपेंडिकुलर पाइप्स ऐसे करके लगा देते हैं जिसमें बहुत सारे नोजल्स होते हैं। अब नोजल्स से पानी ऐसे स्प्रिंकल होता है जैसे बारिश हो रही हो, तो बहुत सारे एरिया में जो है इरिगेशन यानी वाटरिंग हो जाती है। So I hope this system is clear to you. So next we will move to drip system. अब ड्रिप सिस्टम में क्या है, ड्रिप सिस्टम, अ, में क्या होता है कि, अ, जो भी आपकी, अ, फील्ड्स होती है जहाँ पे इरिगेशन करना होता है, उनकी रूट्स में डायरेक्टली वाटर दिया जाता है, ना कि ऊपर से स्प्रिंकल किया जाए। बिकॉज हमें पता है स्टेम्स और लीव्स को के ऊपर पानी डालने की हमें ज़रूरत नहीं है, हमें रूट्स को वाटर करना सबसे ज़रूरी है। तो इसलिए हम क्या करते हैं, हम एकदम, अ, जो ड्रिप सिस्टम होता है उसमें जो हमारे, अ, पाइपलाइंस होते हैं वो एकदम ही लो हाइट पे होते हैं, ताकि पानी डायरेक्टली रूट्स को चला जाए ड्रॉप बाय ड्रॉप। और उससे क्या होता है, जो ऐसी, अ, ऐसे एरियाज होते हैं जहाँ सैंडी सॉइल होता है, जहाँ पानी की बहुत कमी होती है, वहाँ पे ड्रिप, ड्रिप सिस्टम खास करके काफ़ी ज़्यादा काम आता है, जैसे कि Rajasthan and areas like that. So जो आपका मेन पाइप है वो लैटरल पाइप से जुड़ा होता है और लैटरल पाइप्स की जो नोजल्स होती है वो एकदम ग्राउंड लेवल पे होती है। So that is why they provide water to the plants drop by drop. तो जहाँ अवेलेबिलिटी ऑफ वाटर पुअर है वहाँ पे भी ये यूज किए जा सकते हैं। If wheat is sown in kharif season what would happen? देखिए वीट को हम कब ग्रो करते हैं, हमें पता है कि वीट को जो है वो खारिफ नहीं, वो राबी क्रॉप है। तो राबी क्रॉप का जो बेस्ट सीजन है वो हमें पता है दिसंबर से लेकर अप्रैल तक होता है। तो अब अगर दिसंबर से अप्रैल तक हम उसे ना ग्रो करें तो क्या होगा, अगर हम उसे खारिफ सीजन में ग्रो करें तो क्या होगा। तो अगर खारिफ सीजन में ग्रो होगा तब जो कंडीशंस होंगी वो डिफरेंट होंगी। उन कंडीशंस में, उन टेम्परेचर वेदर कंडीशंस में वीट अच्छे से ग्रो ही नहीं कर पाएगा। वीट का जो हम कहते हैं प्रोडक्शन बहुत ही ज़्यादा इम्पैक्ट होगा और बहुत ही कम हो जाएगा। जो सारी कंडीशंस है उसकी ग्रोथ के लिए वो तो उसे रबी सीजन में मिलती है। तो इसीलिए अगर खारिफ सीजन में हम उसे ग्रो करेंगे तो प्रोडक्शन अच्छा नहीं होगा।
Explain how soil gets affected by continuous plantation of crops in a field. अगर हम कंटिन्यूसली क्रॉप्स को ग्रो करते जाएंगे सेम पीस ऑफ लैंड पे तो क्या होगा, यानी वो वही ज़मीन उस पर बार बार क्रॉप्स उगा रहे हैं, बार बार वो न्यूट्रिएंट्स जो है लेती जा रही है क्रॉप्स उस ज़मीन के, थोड़े टाइम बाद वो ज़मीन बंजर हो जाएगी, उस पर आप खेती कर ही नहीं पाएंगे क्योंकि सॉइल को टाइम ही नहीं मिला to replenish the nutrients. What are weeds, how can we control them? तो हमने पढ़ा है वीड्स वो अनवांटेड प्लांट्स हैं जो क्रॉप्स के साथ ग्रो हो जाते हैं। वो अनवांटेड इसीलिए है क्योंकि वो क्रॉप्स के आ, साथ कंपटीशन करते हैं for sunlight and water and minerals. तो हम उन्हें इसीलिए नहीं चाहते क्योंकि हम उन्हें कंज्यूम नहीं कर सकते, क्योंकि वीट को तो मैं कंज्यूम करती हूँ बट जो वीट के साथ जो वीड्स हैं उनको हम कंज्यूम नहीं करते, इसलिए वो हमारे किसी काम के नहीं है। So that is why they are unwanted. अब आप उन्हें कंट्रोल कैसे करोगे? जब हम बात करें वीड्स की तो हम शुरू में ही क्या कर सकते हैं, खुरपी का यूज़ करके ही वीड्स को जो है खुरपी से निकाल सकते हैं मैनुअली, या फिर हम कुछ ऐसे सब्सटेंसेस स्प्रे कर सकते हैं जो इन वीड्स को किल कर दे बट प्लांट को अफेक्ट ना करे। और ऐसे केमिकल्स जो वीड्स को किल कर दे उन्हें बोलते हैं वीडीसाइड्स। साइड मीन्स किलिंग, तो वो वीड्स को किल कर देते हैं और प्लांट को डैमेज नहीं करते। तो ये केमिकल्स जो है इनको पानी के साथ डाइल्यूट करके फील्ड्स में स्प्रे किया जाता है थ्रू स्प्रेयर्स, ताकि कि आपके जो वीड्स हैं वो किल हो जाए। Arrange the following boxes in proper order to make a flow chart of sugarcane crop production. तो हमें पता है कि सबसे पहले हम क्या करते हैं, सबसे पहले तो हम करेंगे प्रेपरेशन ऑफ द सॉइल, फिर होगी ploughing of the field. Preparation का मतलब ही है ploughing of the field, and उसके बाद हम उसमें सीड्स सो कर देंगे और उसके बाद हम क्या करेंगे, मैन्योरिंग, भाई जो भी एक्स्ट्रा ज़रूरत है मैन्योर की जिसमें कि अच्छे मिनरल्स होते हैं, ऑर्गेनिक सब्सटेंसेस होते हैं, मैन्योरिंग कर दी। उसके बाद उसे पानी दे दिया, उसके बाद जब वो ग्रो हो गया उसे कट कर लिया और उसके बाद उसे शुगर फैक्ट्री में भेज दिया स्टोरेज के लिए। तो आइए एक और बार हम ये ऑर्डर देख लेते हैं। देखिए, preparation of soil, plowing of the field, sowing, manuring, irrigation, harvesting and then sending to the factory. जी हाँ, अगर आपका भी आंसर यही था तो do comment in the comment section below, yes और no. So this completes the chapter. So this completes your chapter and I hope आपके लिए ये वीडियो यूजफुल रहा हो। Till then, thank.